आल राइट, आज हम बात करेंगे कि यह जो errors हमने पढ़े हैं, चाहिए वो effecting trial balance है, दो किसम की errors पढ़े हैं, चाहिए वो errors हैं जो के effecting trial balance है, या वो errors हैं जो के not effecting trial balance है. इन दोनों errors को हमें rectify तो करना पड़ेगा, यानि इनको ठीक करना पड़ेगा, कल अबुजर ने सवाल किया था, के sir इनको ठीक कैसे करेंगे, तो rectification कैसे करेंगे, देखे, rectification के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, मैं आपको एक methodology बताऊंगा, which I think is the easiest one, बाकी अगर आपको लगत है कि कोई और इससे easy methodology है, तो you can use that as well, but I will recommend कि आप इसको follow करेंगे, देखे, सबसे पहला काम आपने ये करना है, कि पेपर के अंदर आपको transactions बताई भी होगी, और ये बताया होगा कि ये transaction थी, और ये इन्होंने काम परफॉर्म किया, यानि transaction ये थी, और इन्होंने उसकी य एंट्री पास कर दिया, ये treatment कर लिए, सबसे पहला काम आपने करना है, फर्स स्टेप पर, आपने correct entry लिखनी है, correct entry का मतलब ये है कि जो entry होनी चाहिए थी, suppose करते हैं, मैंने आपको example दी थी, कि आपने debit करना था, rent expense, ठीक है, dollar hundreds है, और credit करना था, cash, ये होनी चाहिए थी, correct entry, इसके बजाए, उन्होंने क्या किया, कि rent की बजाए, stationary expense को debit कर दिया, और credit वोई cash किया, तो ये है, कौन सी entry, ये है, wrong entry, सबसे पहले हमने लिखी जनाब correct entry, फिर हमने लिखना है जनाब wrong entry, जो कि उन्होंने पास किया है, अब तीसरे स्टेप पे हमने करनी है, rectification, rectification में आप देखें, कि common entry कौन सी है, अब ये correct entry है, जिसमें rent expense debit होना चाहिए था, cash credit होना चाहिए था, ये wrong entry है, जिसमें stationary expense को debit कर दिया, cash credit, दोनों सूर्तों में cash की जो entry है, वो तो सही credit हुई है, cash credit होना चाहिए था, cash credit ही हुआ है, जो ये जो common entry है, इसको आपने ignore कर देना है, क्योंकि ये तो already सही pass हुई, चीक है, फिर आपने देखते हैं, entry not been passed, कौन सी entry passed नहीं हुई, और कौन सी ऐसी entry है, जो के incorrectly record हुई है, अब ज़र आप यहाँ पर देखें, कि rent expense debit होना चाहिए था, cash credit होना चाहिए था, ये थी correct entry, wrong entry क्या पास किया है, stationery को debit कर दिया, cash को credit कर दिया, दोनों सूर्थों में cash वाली entry सही record हुई है, इसको नहीं चेड़ना, क्योंकि ये तो सही record हो गया, कौन सी entry pass नहीं हुई, debit rent expense नहीं हुआ, rent expense को debit कर दो, और कौन सी entry गलत पास हुई है, stationery expense गलती से debit हो गया है, अब इसको खतम करने के लिए हम क्या कर देंगे, credit कर देंगे, तो ये हो गई आपकी rectification, दुबारह सुने, cash वाली entry ठीक पास हुई भी थी, उसको हमने ignore कर दिया, क्योंकि अब अल्रेड़ी सही recorded है, rent expense रिकॉर्ड नहीं हुआ था, rent को record कर लिया, stationery expense गलती से record हो गया था, गलती से debit हो गया था, उसके effect को खतम करने के लिए हमने उसको क्या कर दिया, credit कर दिया, तो अब ये हो गई जनाब, आपकी simply rectification, further examples लेते हैं जनाब, और further examples से देखते हैं कि हम, अब आपको याद होगा कि हमने एक error of principle भी पढ़ा था, जिसमें हमने कहा था कि debit होना चाहिए था building, debit building amount थी $5,000, $50,000 कर लें इसको, credit होना चाहिए था cash, यानि building purchase की है, $50,000 की, ये आपकी correct entry है, गलती से आपने क्या किया, asset को expense treat कर दिया, और आपने इसको treat कर दिया, electricity expense debit, $50,000 से, और cash को कर दिया credit $50,000, ये आपने कर दी जनाब, wrong entry pass, अब तीसरे नंबर पे हमने करनी है, जनाब, rectification, और rectification का असूल मेंने क्या बता है, देखें, पहले common entry देखें, ये दोनों cases में जो cash वाली entry है, ये ठीक pass होई हुई हुई, इसका मतलब है कि इसको नहीं छेड़ना, ये सही pass होई हुई हुई, इसको ignore कर देखें, कौन सी entry pass नहीं हुई, building debit नहीं हुई, building को debit कर दें, और कौन सी entry गलत pass हुई है, electricity expense को खलती से आपने debit दिया, उसको खतम करने के लिए, electricity expense को कर दे, credit, तो ये आपकी होगी जनाब सही entry pass, अब बाकी rectification में कल वाली file पे ही कर देता हूँ, बाकी rectification अब यहीं पे करता है, देखें, complete reversal of entry क्या था, कि debit को credit लिख दिया, credit को debit, अब correct entry आपको क्या करने ही चाहिए थी, correct entry आपको pass करने ही चाहिए थी, debit, drawings, credit, cash, गलती से आपने क्या entry पास कर दी, आपने debit कर दिया, cash को credit कर दिया, drawing को, यानि opposite entry पास कर दी, अब मैं इस entry को ठीक करना चाहता हूँ, कैसे ठीक करूँगा, देखें, यहाँ पर debit होना चाहिए था, drawings, credit होना चाहिए था, cash, लेकिन यहाँ पर तो common entry कोई भी नहीं है, चीक है, अब debit करेंगे drawings को, और credit करेंगे cash को, लेकिन, जब आप एक बार drawings को debit करेंगे, तो उस ताइम उसका credit वाला impact खतम होगा, क्योंकि आपने गलती से drawings को credit कर दिये, तो अगर मैं 100 से entry पास करूँगा, तो वो तो impact उसका zero हो जाएगा, क्योंकि जब 100 से उसको debit कर दूँगा, तो credit वाला impact खतम हो जाएगा, मुझे 200 से ये entry पास करनी पड़ेगी, ताकि 100 से एक दफ़ा जो credit वाला impact है वो खतम हो जाए, और फिर एक दफ़ा 100 से debit entry रिकॉर्ड हो जाएगा, इसी तरह cash को भी मुझे 200 से record करना पड़ेगा, क्योंकि cash को गलती से यहाँ पर debit करती है, जब एक बार cash को credit करेंगे, तो वो ठीक हो जाएगा, दूसरी दफ़ा cash record हो जाएगा, यह बात याद रखिएगा, complete reversal of entries के case में, you have to pass the double entry with twice amount, double amount, इसी तरह आगे चलते हैं, error of original entry या error of transposition जो हमने discuss किया था, अब यहाँ पर आपने wrong amount से entry pass कर दिया, debit और credit ठीक लिखता है, amount गलत लिखिए, for example आपको receeber से cash receive हुआ तो आपको entry pass करने चाहिए थी, debit, cash, credit receeber, 200 से, आपने debit, cash, credit receeber लिखिया लेकिन 2000 कर दिया, चीक है, 200 की बजाए 2000 से entry pass कर दी, अब मुझे इसकी rectification कर दी है, तो आप में से कोई बता सकता है कि क्या double entry होगी और कितनी amount से होगी, तो देखिए, अब हमने घलत entry pass कर दी थी, debit, cash कर दिया था, 2000 से, अब यह over statement है, 200 की बजाए 2000 record कर दिया, यानि 1800 जादा record कर दिया, अब ठीक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अब cash को आपने 2000 पर record कर दिया, 200 का करना चाहिए था, 1800 का जादा record कर दिया, तो 1800 से cash को कम कर देंगे, 1800 cash credit होगी, receival 2000 से credit होना चाहिए था, 200 से credit होना चाहिए था, 2000 से कर दिया, 1800 जादा कर दिया, तो receival को क्या कर देंगे, debit कर दिया, तो यह आपकी simple हो गई, double entry justification, यह बात याद रखेगा, इसका असान तरीका मैं आपका बताओ, असान तरीका यह है कि अगर understatement होई है, यानि 200 की बजाए 20 लिख दिया, अब 180 से same entry pass करेंगे, debit cash credit receival, लेकिन अगर आपने overstatement की है, 200 को 2000 लिख दिया, तो फिर opposite entry pass करेंगे, difference वाली figure से, तो यह point आप याद रखिये, कि हमने understatements की हैं, या overstatement की हैं, अगर understatement की है, अगर आपने overstatement की है, तो फिर opposite entry pass करेंगे, फिर मैंने आपको error of transposition बताया है, जिसमें आप figures का sequence कर देते हैं, आपको entry करने चाहिए थी debit cash credit capital, यानि ये capital introduced की entry है, गल्ते से आपने क्या कर दिया, debit कर दिया cash को 556 से, और capital को credit कर दिया 556 से, अब सबसे पहले तो आप ये देखें कि ये understatement है, ये overstatement है, और फिर इसकी correct entry क्या होनी चाहिए, यानि rectification की entry बताये मुझे, जब भी understatement होती है, तो आप same entry pass करेंगे, debit cash, credit capital, कितनी amount record नहीं होई? 9, तो debit cash 9 से credit capital 9 से, क्योंकि ये understatement है, अगर overstatement होई होती होती है, फिर डिफरेंस से opposite entry pass करेंगे, अब आजाते हैं, errors affecting prior balance पर, यहाँ पर तो suspense account को लाओगा, देखें, debit cash कर दिया, पहले आरता single entry error, सिरफ एक entry pass करेंगे, जब वो एक entry trial balance में जाएगी, तो दूसरी side पर आपका क्या कुलेगा, suspense account को लेगा, ठीक है, so credit side पर क्या खुल जाएगा, suspense account, 100 से, अब entry क्या होनी चाहिए थी, ये entry थी basically cash receive from a receivable, so debit cash होना चाहिए था, 100 से, credit receivable होना चाहिए था, 100 से, ये correct entry है, ये अपने पास की wrong entry, single entry और credit side पर खुल जा, suspense account, अब अगेन वोई principle apply करें, देखें, कौन सी entry सही record हुई, ये common entry, cash दोनों cases में सही record हुआ गर, तो cash को कर देंगे ignore, क्या record नहीं हुआ, receivable record नहीं हुआ, तो credit कर दे receivable को, 100 से, और ये जो आपने टेंपरेली credit side पर suspense account खुला था, अब चुक्के आप receivable को credit कर चुके हैं, तो उस suspense account को खतम करके, debit कर दें, तो suspense account हो गया debit, सिंगल entry आपने पास की debit cash, credit entry पास करना भूल गए, पूरी entry थी debit cash, credit receivable, तो चुक्के credit side पर कुछ पास नहीं किया, तो उसकी जगा suspense account खुल गया, टेंपरेरी उसको बैलन्स करने के, फिर आपने देखा कि कौन सी entry सही पास होई विए, cash दोनों cases में सही पास होऊ तो इसको इगनोर कर दिया, receival की entry पास नहीं होई थी, वो पास कर दी, अब जब receival की entry पास हो चुकी, तो यह जो आपने टेंपरेरी suspense account फोला था credit side पर, उसको खतम कर दें by passing a debit entry, तो यह आपकी rectification हो, चैनल जी देखिए, अब second हमारे पास, both debit and both credit का case है, entry आपको पास करनी चाहिए थी, debit, cash, credit, receival, आपने गलती से entry पास कर दी, debit, cash, debit, receival, यानि दोनों debit side पर लिख दिया, अब जब दोनों debit side पर लिख दिया, तो credit side empty है, इसको temporary balance करने के लिए open हो जाएगा, suspense account, यानि credit side पर खुल जाएगा, suspense account कितनी amount से, 200 की amount से, अब हमने करनी है rectification, तो देखें, दोनों cases में कौन सी entry सही पास हुई है, cash वाली entry सही पास हुई है, तो cash को ignore करते हैं, चीक है, receival credit होना चाहिए था, receival को आपने debit कर दिया है, इसका मतलब है कि आप मुझे receival को credit करना पड़ेगा, 200 से, double amounts से, क्योंकि एक बार जब मैं credit करूँगा, तो वो debit वाला impact cancel होगा, और दूसरी दफा सही record होगा, तो इसलिए मुझे receival को credit करना पड़ेगा, 200 से, अब हमने receival को 200 से credit कर दिया, receival के entry ठीक हो गई, अब यह जो tempally हमने credit side पर suspense account को ला था, इसको खतम कर देंगे, तो debit कर देंगे suspense account, तो यह बात याद है कि suspense account इवेंचुली खतम होना होता है, जब entry ठीक हो जाती है, तो इवेंचुली इसको खतम होना होता है, now we have third entry which is error of transposition, या error of original entry with single effect only, entry होनी चाहिए थी debit, rent expense 500, credit cash 500, यानी rent पे किया उसकी double entry, घल्टे से आपने क्या कर दिया, कि rent expense को 500 से debit किया, लेकिन cash को 5000 से credit कर दिया, इसकी वज़े से दोनों sites बराबर नहीं आई, credit site 5000 से आ रही है, debit site 500 से आ रही है, तो suspense account खोलना पड़ा, कितने से 4500 से debit site पर, अब आप मुझे ये बताएं कि rectification कैसे करें, चले जी देखें, अगें वो ही principle आपका अपलाय होगा, मैंने आपको बताया कि दोनों entries के अंदर, ये सही वाली entry है, ये गलत वाले entry, दोनों के अंदर common entry कोन से थी, rent expense दोनों जगा पे सही record हुआ, 500 का record होना चाहिए था, 500 का ही record हुआ, इसलिए rent को skip कर देंगा, अब cash आपने 500 की बज़ाए 5000 का record कर दिया है, अंडर statement है या over statement है, over statement है, 500 से cash record दोना था, 5000 का record कर दिया, अब आपको cash को क्या करना पड़ेगा, debit करना पड़ेगा 4500 से, और ये भी ये जो temporary suspense account खुला था, credit कर देंगे suspense account, सो ये हो जाएगी आपकी rectification की entry, क्योंकि जब आपने यहाँ पर debit rent किया, credit cash 5000 से किया, तो debit side पर suspense account खुल गया था, 4500, अब cash 500 की बज़ाए 5000 का credit कर दिया, उसको ठीक करने के लिए 4500 से cash को debit किया, और जो temporary suspense account होला था, उसको पतम कर देंगे, अब ये वाली entry तो आपको आने चाहिए, debit करना था drawings 240 से, credit करना था cash 240 से, drawings को आपने 420 से debit कर दिया, और cash को credit कर दिया 240 से, ये सही entry है, और ये गलत entry है, अब आप मुझे rectification की entry जल्दी से बता देंगे, अब इस entry में देखें, debit करना था drawings 240 से, credit करना था cash 240 से, आपने drawings को 420 से debit कर दिया, cash को 240 से, इसका मतलब डेविट साइड जाता है, credit साइड काम है, credit साइड कितने से कम है, credit साइड 180 से कम है, तो यहाँ पर फुल जाएगा suspense account, अब दोनों cases में कौन सी entry आपने ठीक पास किया, credit cash वाली entry आपने ठीक पास किया, इसको इग्नोर कर देखें, drawings को 240 का debit होना चाहिए था, 420 का आपने कर दिया, जाधा कर दिया, अब drawings को आप 180 से credit कर देंगे, क्योंकि आपने इसको जाधा debit कर दिया, और यह जो temporary आपने suspense account को रहा था credit side पे, यह हो जाएगा, खतम तो debit हो जाएगा suspense account, credit हो जाएगा, drawings.